है यह लो फ्रेंट स्वागत आपका स्टडी हैक चैनल पर मैं ऐसा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे और त्यारी में जोरो सोरों से लगे हों तो जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी इंग्लिस ग्रामर की स्रीज चलिए जिसमें मैंने आपको सारे बेसिक करेंगा कि आप जाके प्रीविएस क्लास जरूर देखें तो आज की क्लास होने वाली है रूल्स पर देखेंट तो आज हम जानेंगे कुछ रूल्स नाउन की जो कि इंपॉर्टेन्ट है जिनका यूज करके एर डीटेक्शन वाले क्विश्चन को सही कर सकते हैं जो कि आप आपको बताया था मैंने बताया था कि उसका कोई plural form नहीं होता है वो क्या होता है नंबर में मैंने आपको बताया होता है singular ही ट्रीट किया जाता है ठीक है तो जितने भी uncountable noun होंगे सब क्या होंगे singular form में होंगे ठीक है और उनके आगे कभी भी indefinite article नहीं लगेगा कौन-कौन से indefinite article तो A or N नहीं लगता है ठीक है ये indefinite article है और दा किया है definite article ठीक है देच हैं आनलोट यूज़ विट प्लूरल वर्प है इनका इस्तेमाल आप debate के साथ नहीं कर सकते हैं अवेशा singular verb भी यूज होगा फिक है और आपको इनने plural बनाना होगा तो उसके आगे आप much या sum लगाएंगे ठीक है मेनी लगा के plural नहीं बनता है ठीक है मेनी किसके लिए लगता है तो countable के लिए uncountable के लिए आपको जो भी लगाना होगा Much या sum लगाना अपने ठीक है कुछ important noun है इस परकाय के ठीक है जैसे कि क्या advice, information, hair आपके बाल, luggage, business, work, word ठीक है mischief, bread, scenery, abuse, vacation, evidence, employment, alphabet, poetry, food, furniture, baggage ठीक है इन सब का न प्लूरल नहीं बनता है इसा नहीं कि आप advice का advices लिख दो, information का informations लिख दो, luggage का luggage लिख दो, work का works लिख दो, word का words लिख दो, hair का hairs लिख दो ठीक है तो word का क्या है sense, in the sense of promise, जहां पर promise देते हो ना, उस sense में word रखना है ठीक है, वो वाला word नहीं, जो अक्छरव वाला होता है, या पर promise कह रहा है, या कोई आप message देना चाहते हो, ठीक है उसको हम treat काते है, uncountable की तरह है, ठीक है, confused मत होना words से, ठीक है, जहां पर promise का sense आएगा, या फिर कोई discussion हो रहा हो, वहां पर जो word यूज होगा, ठीक है उसको हम problem नहीं बना सकते, ठीक है, कुछ example है, जैसे की, he gave me an information, ठीक, फटाक सा बताए कि इसमें गल्ती क्या है, आपको क्या गल्ती दीख रही है, अभी मैं आपको बताया है, ठीक है, तो यहां पर क्या है, गल्ती क्या है, इसमें क्या करना है, आपको omit करना है किसको, तो he gave me information, ठीक है, next है, you should be true to your words, ठीक है, तो यहां पर क्या कह रहा है, word का sense यहां पर promise है, ठीक है, यहां पर sense क्या है, promise का sense है, ठीक है, तो यहां पर क्या होगा, words नहीं होगा, क्या होगा, word होगा, ठीक है, he was punished for committing many mischief तो many नहीं लगेगा अब क्या लगा सकते हो मैंने आपको बताए कि many नहीं लगता इसके लिए much लगा सकते हो या क्या लगा सकते हो sum लगाते हो और mischief होगा mischiefs नहीं होता है अभी बताया था अबको young person dislikes the advices of elderly people इसमें क्या error है अभी बताया थी कि advices नहीं होता है क्या होगा सिफ advice ठीक है चले next बात कर लेते है ये जो noun है इनको हम singular form में भी denote कर सकते हैं कैसे मैंने आपको बताया था a piece of या a word of advice अभी ये singular हो गया a word of abuse गाली का एक सब्द तो ये singular हो गया ठीक है an act of mischief a piece of work जो भी आपका कार है ठीक है उसका एक टुकर ठीक है a piece या a love of bread an article of luggage ठीक है ऐसे आप इसको singular बना सकते हैं जो आप singular बना सकते हैं तो इसका plural भी होगा ठीक है तो क्या कर सकता है उसका advices लगा दो ठीक है a lot of या many words many pieces of advice भी कह सकते हो ठीक है two pieces of bread बोल सकते हो या two pieces या lopes of bread बोल सकते हो words of abuse बोल सकते हो ठीक है तो आप इसको plural इस form में बना सकते हो ठीक है आपको जब पर plural form में यूज करना होगा advice का तो much या sum लगा देना singular form में यूज करना होगा तो a piece of या award of लगा देना लेकिन अगर जनरली आप advice लिखते हो तो यह हमेशा क्या होगा similar form में ही होगा क्योंकि यह uncountable हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट बात कर लेते नेक्स्ट रूल कह रहा है कि there are some of collective nouns which are used with plural verbs कुछ collective nouns हैं जिनका इस्तिमाल हम किसके साथ करते हैं तो हमेशा plural verbs के साथ ही use करते हैं जैसे कि cattle तो cattle मवेशी होती है तो एक तो होगा नहीं एक से अधिक होंगे gentry, pigentry, poultry में देखते होंगे एक मुडगी नहीं होती है बहुत सारी मुडगिया होती है ठीक है उनके collection को पॉल्टी कहते है तो यह हमेशा plural में use होगा clergy, people, majority, folk ठीक है कुछ ना उन्हें जैसे कि committee हो गया, jury हो गया, house हो गया, ministry, family, mob, crowd, audience, police, team, number, board, staff, public are used with singular verb when they are used as a body ठीक है तो इनका use हम singular verb की तरह यूज कर सकते हैं जैसे कि previous class में बताया था मैंने ठीक है जैसे अब jury है ठीक है तो अगर सबका एक मत होगा ठीक है तो वो तो singular form में होगा लेकिन सबका मत अलग-अलग होगा मैंने आपको बताया था जैसे कमीटी में हर मेंबर का मत अलग-अलग होगा तो इसको हम ग्रूप की तरह जब यूज नहीं करेंगे ठीक है जब मेंबर की तरह यूज करेंगे तब वहां पर हम प्लूरल का यूज करेंगे प्लूरल वर्ब का यूज करेंगे अन्य था हम singular verb के साथ ही जाएंगे ठीक है चलिए नेक्स बात कर लेते हैं यहां इसको प्लूरल फॉर्म करेगे या इन्टी विजंपल्ट के बारे मैं तब हम उसको प्लूरल फॉर्म में यूज करेंगे ठीक है इसमें क्या हो जागा क्या तो इसमें फटाक से पता क्या गल्ती है तो बताईए या फ्रिर सही है तो इसमें गल्ती है इन्डिविज्वल की बात कह रहा है तो इन न हो कि क्या होगा आर होगा ठी हार यहां पर correct हो ठीक है next the committee is unanimous on this issue मतलग क्या है कि committee क्या था एक मत था ठीक है मत की बात हो रही हो वो भी एक मत ठीक है सब का decision एक है तो यह क्या है correct है committee is unanimous on this issue ठीक है the committee are divided and there is bitterness among the members तो अब members की बात हो रही कि हर member के क्या है एक से अलग है सब में क्या है? बीटरनेस है हर member में वो उसका दुस्मन बन मैठ है वो उसकी बात को काट रहा है तो अलग-अलग member की बात हो रही है यहाँ पर committee में तो यहाँ पर plural verb आएगा तो यह भी क्या है? तो यहाँ पर आप अलग अलग देशों के लोगों के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पर हम people का use कर सकते है जनरली हम people का use नहीं करते हैं लेकिन जहां पर हमने पिपल्स का यूज कर दिया तो वहां पर हम यह कहना चाहरा है कि जो भी लोग है पिपल है वो डिफेंट कंट्रीज के ठीक है ठीक है आपको चीजे क्लियर हो गए हुए तो आगे बाते नेक्स्ट बात कर लेते रूल फ्री क्या कहा रहा है कि जैसे की ऑफ स्प्रिंग हो गया डियर हो गया सिप हो गया फिस हो गया are expressed as similar और plural only by the use of verb बोथ ही similar and plural they have the same मतलब कहना क्या चाहरा है कि जैसे की ऑफ स्प्रिंग हो गया डियर फिस शिप ठीक है तो आप इसका यूज similar में होगा या plural में होगा या ब संटेंस देखके आपको यूज करना पड़ेगा कि sentence कहना क्या चाहा है तो वो क्या होगा है जैसे कि ships are economically used तो यहां पर s नहीं होगा यह ship होगा ठीक है तो यहां पर हम क्या करें रहा है इकनॉमिकली यूज फूलोर है मतलब कि है यह थारे सीप के बारे में बात कर रहे हैं एक से जाना ठीक है तो यहाँ पर एक भेर की बात हो रही है तो यहाँ पे यह सिंगलर वर्ब लेगा ठीक है यहां पर एक से अधिक वेर, उसके पूरे जाती के बारे में कर रहा है, तो यहां पर क्या है, प्लूरल है, ठीक है, ठीक है, और हम फीसेज भी यूज करते हैं, कब यूज करते हैं, जब हमें सेंस देना होगा, कि किसकी बात कर रहे हैं, जब फीसेज आप यूज कर रहे हैं, तो different number और kind के बारे में कहा हो है कि मच्छियों के परकार के बारे में तो जिक्र करोगे जैसे मनलों के आप कहा रहे हो रोहू, कतला ठीक है इन सब की बात कर रहे हो जो भी fish के के बारे में different number और kind के sense दे रहा हुआ तो वहां पर आप fishes का यूज कर सकते हैं ठीक है जनरली हम क्या यूज करते हैं फिश्य यूज करते हैं आपने कहीं पर fishes लिख दिया तो इसका मतलब होगा कि आप उसके number या kind के बारे में बात कर रहे है ठीक है next rule क्या कर रहा है कि sum of the nouns जो की end होते है s और es लगा होता उनके end में ठीक है are used with similar verb उनका use हम similar verb के साथ ही use काते है जैसे कि branch of learning हो गया जैसे कि mathematics, physics mechanics, politics, statics ठीक है economics तो इन सब का use हम similar form में ही use करते है जब हम subject के form में use करते है तो उसका form similar ही होना चाहिए जैसे statistics का जब हम use करते है कब subject के रूप में तो हम उसके साथ similar verb लगाते है लेकिन हम statistics का use करते है collection of data के लिए तो हम उसका use किसमें करते है तो plural verb के साथ यूज करते है ठीक है उसके साथ क्या एगा plural वर्ब है अब याद रखना है कि जब हम subject के रूप में जैसे mathematics हो गये ठीक है और इसको subject के रूप में यूज करेंगे ठीक है ऐज ए subject जब यूज होगा ठीक है ये क्या लेगा similar और जब हम इसको यूज करेंगे काल्कुलेशन की तो वर्ब क्या होगा फ्लूरल होगा यह चीज यहां दखना सब्जेक्ट के रूप में यूज करेंगे तो सिम्लर ठीक है अगर हम उसका यूज करते हैं किसी और सेंस में जैसे सब्जेक्ट के रूप में यूज करेंगों सेंसे सब्छेजे करेंगे कि सब्छेज़न के पिछेजन के सब्छेजर तो आगे बरते हैं जैसे को सब्सक्राइब है ठीक है मंप मीजल्स रिकेट जिन के पीछ एस आ रहा होगा यह यह एस आ रहा होगा जितने भी डिजिज के नेम होंगे वो सब क्या यूज़ कि एनके साथ क्या लगेगा सिम्लर वर्म है। जैसे गेम्स हैने स्पोर्ट्स हैं बिलियार्ट, Aquatics, Gymnastics, Athletics ठीक है? Athletics, ETC इन सब के साथ क्या आगा? Similar verb हैगा Titles of books होगे जैसे कि Three Mooks Trees, Believers Travels Arabian Nights, War and Peace Tales of Shakespeare ठीक है? इन सब के साथ क्या लगा? Verb क्या होगा? जो भी verb ही हो जाएगा वो क्या आगा? Similar ठीक है? और जैसे descriptive names है countries के जैसे कि United States United Arab Emirates ठीक है? ये सब नाम है इन के साथ भी verb क्या है क्या हमेशा? Similar ही आएगा ठीक है? I hope आपको सारी चीज़े clear हो गई होगी तो आगे बाढ़ते हैं ठीक है? कुछ और भी example है जैसे कि innings, series, news, summons ठीक है? इन सब के साथ क्या आगा? verb हमेशा क्या होगा? Similar form में ही होगा ठीक है? ठीक है? आएगे कुछ examtas देखते हैं फटा-फटा आप बताना कि सही है या गलत है? ठीक है? The measles have broken out in the tongue ठीक है? फटाक सा बताओ कि ये sentence सही है या गलत है? ठीक है? अगर गलत है तो क्या गलत है ठीक है? तो अभी बताए कि जो भी disease के नेम होंगे ठीक है? ये गलत है तो जो भी disease के नेम होंगे उनके साथ क्या आएगा? Similar हैगा तो यहाँ पर have ना आके क्या आएगा? है जाएगा verb क्या होगा? Similar होगा ठीक है? नेक्स है politics अर और डठी है ठीक सही है य य घलत है? फटाक सव बताना ये sentence सही है य फिर घलत है ठीक है और क्या घलती है ठीक है इसमें भी घलती है क्या होगा? politics के साथ क्या लगा इज इन प्लेस आफ आर ठीक है? आर के जर्गे स्पूली इस काटेगोरी में आता कि similar form में ही news होगा these news are disappointing तो ये भी गलत है ठीक है पहला तो these नहीं होगा this होगा this news के साथ क्या आएगा is ठीक है this news is disappointing ठीक है a या the summons has been served on him साहिए या गलत है फड़ाक से बताना ठीक है ये बिल्कुल साहिए इसमें कोई गलती नहीं है ठीक है और series of matches are being played ठीक है तो इसमें क्या होगा r के जगा पे क्या होगा r नहीं होगा यहां पे क्या आएगा is in place of r r के जगा क्या आएगा is आएगा ठीक है यहां पे r गलती है यहां पे क्या आएगा is ठीक है तू सीरीज ऑफ मैचेज वाज प्लेड लास्ट यह गलत है यह भी गलत है वाज ना आके यहां पर क्या आएगा ठीक अब आपको सारी चीज़े क्लियर हो गए होगी तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट बात कर लेते हैं रूल 5 कहरा कि कुछ नाउं होते हैं जिनका मेंगी चेंज हो जाता है summra our plural form आ आपने इस लगा दिया उसको प्लूरल मना जिया उट्स मतलग आता फॉरिस्ट मतल जंगा जैसे वाटर ठीक है मैटेरियल की तरह यूज होगा जब सिंगलर फॉर्म में होगा मतलग पानी और जब वाटर की बात कर देते हो तो वाटर बडी की बात हो जाती है ठीक है सी के आए तो को जाता है ठीक है मतलब देता है कि लेंद एंश का आप बता ह Mainly एसे और आप बात करते हो शिफ आयरेकर तो कोई क्या समझेगा वह माटेरियल की तरह यूज हो रहा है और जैसे ही आपने आइर्रण्स कर लिए तो रूप में यूज हो तो האל होता है क्वाँ यूज कर लेतikel तो ड्रेस की तरह यूज होता है ठीक है वर्क्स देतो हो तो मतलब क्या होगा, लेवर तो सिंग्ला है इसमें लिस्ट में आप सभी को देख लेए कि ये कुछ specials noun है जिनका singular form में कुछ और use होता है और plural form इनका use कुछ हो के रूप में हो जाता है ठीक है आई होप आपको सारी चीज़े clear हो गए हो तो आगे बाते हैं next बात कर लेते next rule 6 क्या कहा रहा है कि कुछ noun है ठीक है जिनका हमेशा क्या होता है plural form होता है ठीक है वो हमेशा क्या होते है plural form में होता है और हमेशा plural verb ही लेंगे जिनका form ही plural form में होता है और हमेशा plural verb ही लेते है ठीक है जिनका form भी क्या होता है plural और verb भी क्या लेते है तो plural लेते है जैसे कुछ dress है है जैसे कि ट्राउजरस एक ट्राउजर होता नहीं कि अब आधा काट के रख्लो हमेशा क्या होगे दोनों Leंगे वह होते Brière birth जरते जिंस के भी दोनों Leंगा जरते ऐसा तो नहीं कि कोई अधा जिंस हो होने फिल्व हो छीजकर एक अट्रॉलाल का और छीशिकर बन skills ठीक है यह सब हमें सब प्लूर फर्म में होता है और प्लूर वर भी यूज कर लेते हैं ठीक है कुछ और भी है जैसे alms, thanks, proceeds, reaches, contents, credentials, orders, refreshments, requirements, customs, nations, archives, annals, assets, assets, stirs, spirits, statistics, data वाली, quarters, earnings, manners, outscourt, savings, auspicious, surroundings, ठीक है यह सब क्या होते हैं हमें सब प्लूरल फर्म में ही होते हैं और वर्भी क्या लेंगे प्लूरल ही लेंगे ठीक है जैसे देख लोगे जामपल कह रहा है कि my seizures is not सब सही है यह गलत है फटक्स बता होगा गलत है तो क्या गलत है ठीक है इस नहीं होगा यह हमेशा प्लूरल वर्म ही लेंगे ठीक है my spectacles is very costly यह भी गलत है क्या होगा इस नहीं होगा क्या होगा ठीक है a pair of spectacles has been bought by me क्या होगा यह सही है यह गलत है ठीक है तो यह बिल्कुल सही है क्योंकि a pair लगाके आपने इसको क्या बना दिया similar बना जिया मैंने आपको बताया था कि कैसे आप similar बना सकते है a pair of a piece of ठीक है ऐसे करके आप इसको similar form में बना सकते हो तो यह भी क्या है अब दो sentence है आपके पास ठीक है इन दोनों से बताना आपको सही कौन सा और गलत कौन सा है ठीक है फटाक से बताना मैं कुछ standard आपको पढ़ने के लिए ठीक है order for his transfer has been issued orders for his transfer have been issued ठीक है कौन सा सही है और कौन सा गलत है ठीक है आई होप आप सबीने में बता दियोगा तो यह क्या है यह गलत है order नहीं होगा orders होता है और हमें से क्या होगा plural वह भी ही लेगा तो यह sentence क्या है सही है ठीक है चलिए next बात करते है ठीक है कुछ additional content मैंने आपके लिए दिया आप देख ले ना कि इसके masculine के feminine क्या बनते है ठीक है जैसे कि man servant होता है ठीक है इसका feminine होता है मेड servant वासर मैं का वासर वो में बक रेविट का डो रेविट ब्रादर इनलाओ का सिस्टर इनलाओ ठीक है author का author's host hostess ठीक है Jew Jewess ठीक है poet poetess ठीक है यह सब क्या होते है इसके feminine होते हैं ठीक है अप लोगा देख ले ना मैं आपको PDF दे दूंगा क्लास एंड होने के बाद आपको PDF करना से मिलेंगे तो डिस्क्रिप्शन लिंक से जाके टेल्ग्राम चैनल यॉइन कर लेना वहीं पर आपको सारे PDF मिलते रहेंगे ठीक है तो आज जो भी आपने पढ़ा है उसके प्रैक्टिस के लिए मैंने आपको कुछ कोस्टन दी है तो आज जो पढ़ा है उसी में से तो आप इसको घर पे जरूर्ड ट्राइग करना तो आज के लिए बस इतना ही, I hope आपको आज का class बहुत ही अच्छा लगा होगा, ठीक है, अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे, अपने दोस्तों में share कर दे, जिने English grammar पढ़ना एक दम basic से, ठीक है, और चैनल को subscribe करना न भूले, तो मिलते हैं फिर नेक्स लेक् की कोशिस करूँगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक क्या.